हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं समार्ष द्वारा संस्थान भीनमाल द्वारा अध्यक्ष किशोड सांकला के नेतरुत में पीमब सीम के नाम तैसीलदार राम सिंग राओ को ग्यापन सौपा गया ग्यापन में बताया कि भीनमाल नगर सहित विधान सबाशेत्र के समस्त गाओं वर ठानियों में नर्मदा का उपलब करवाने के लिए वर्ष 2008 में राज सरकार द्वारा करीब 371 करोड की लागत से नर्मदा परियोचना इयार प्रोजेक्ट तयार की गई थी वर्ष 2013 में ततकालीन राज सरकार द्वारा योचना को मनजूर कर कारेच चालू करने के लिए बजट आवंटन किया गया थ जिसमें उक्तकारेवर्ष 2016 में पूर्ण करने का लक्ष था लेकिन कारेप्रारम होने के बाद निर्वोचित राज सरकार प्रशासन वा शेत्र जन प्रतिनितियों की अंदेकी के चलते उक्तकारे को लेकर आवशकता अनुसार बजट आवंटन नहीं करने की वज़ा से उक् जट आवंटन वकारे की प्रगती इसी प्रकार रही तो उक्तकारेवर्ष 2025 तक पूर्ण होना मुश्किल नजर आ रहा है वरतमान में भीनमाल चहर में करीब साथ दिन वगावों में पैजल आपूर्थी का इंतिजाम नहीं के बराबर होने की वज़ा से पैजल का भारी संक श्रेतिक धर्ना प्रतर्शन वा आंदोलन को भी नजर अंदास किया जा रहा है जिसको लेका लोगों में भारी आक्रोश्व्यक्त है इस अफसर पर पूर्वन नपा उपाद्याय जैरूपाराम माली कपूर्चन गैलोत महेंद्र सोलंकी राजु सिंग माली मांगिलाल गैल सतीश सेन, अशोक सिंग, ओपवत, ओट सिंग राओ, पृत्वीराज फुलवारिया वा हेम सिंग राओ सहित बड़ी संख्या में माली समाज की महिलाओ वा समीती के सदस्यों ने भाग लिया जागरुक टेवे की भीनवाल से परबत सिंग राओ के रिपॉर्ट